आज ओनलाइन बेमिनार में हुई ओमिक्रोन बाइरस के बचाबब सुरक्षा पर बिसेश चाचा हुई जिसके मुख्य बिंदुगों के बारे में समस्त देशवासियों को बताते संस्ता मानुवादिकार सुरक्षा ऐवं सरक्षन आर्गोनाजैशन के राष्टि सचीब शिरिकांत अवस्ति सभी देश्वासियों को मेरा नमस्कार जैश्री राम मित्रों आज हमारी और्गोनाजैशन गी तरप से एक बेविनार रखी गई थी और उस में हमारे आधरणी क्रपा शंकर जी ने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई जो आज के समय में ओमिक्रोन वारेस चला है उससे हम कैसे बच सकते हैं उसके बारे में उन्होंने कई बिन्दों में बात की और हम सभी को बताया तो मैं आप सभी को उनकी बताय भी कुछ पॉइंट कुछ तरीके बचाओ के हैं जो मैं आप लोगों से सेर करना चाहता हूँ जैसे नमबर एक हमें मास्क बहुत जरूरी है कई वार लोग घर से मास्क लगा के निकलते हैं और रास्ते में हटा देते हैं या कई वार निकालते हैं फिर लगाते हैं ऐसा नहीं करना है हमें मास्क प्रॉपर लगाना है तभी इस बैरेस से हम बच सकते हैं नमबर दो हम घर से निकलने के बाद सोशल डिस्टेंस का पालन नहीं कर पाते हैं, जो हमें करना है, हमें भीड से बचना है और किसी से हाथ नहीं मिलाना है, में दूरिया बना कर रखना है, तब ही हम ओमिक्रोन वाइरस से बच सकते हैं. हम घर आगर के अपने हाथ को सेनिटाइजर करें, अपने कपड़े जो हम पहन के गए हैं, वो प्रापर वे पे उसको अपने अलग रखें और घर में दूसरे कपड़े पहनें, और बीमार वेक्तियों का विश्यस ध्यान रखें, जो हमारे आदरनी करपा शंगर जी ने बताय जो घर में किसी प्रकार से दमागी विमारी है, कैंजर है, या सुगर है, ऐसे वेक्तियों को विश्यस तोर से उनका ध्यान रखना है, एंटी बाडी बनाने के लिए हमें खुस रहना है, प्रिसन रहना है, फाल्तु चीजों का ध्यान नहीं देना है, खुले वातावरण मे रहना है, हमें हवा का विश्यस ध्यान रखना है, हम खुले में बैठें, बंद कमरी में ना बैठें, बिटामिन सी जैसे आवला है, संत्रा है, नीबू है, इस प्रकार के कुदर्ती फल, फ्रूट्स भी लेने हैं, जो उनके दोरा मुझे हम सब को आउगत कराया गया, बता बोड़ी है, ऐसी चीजों का हमें हमेसा वहिस्कार करना है, और कोशिश करें कि घर में भी आईली चीजें हम कम से कम इस्तेमाल करें, अपने खुद का ध्यान रखें, हमें भरपूर पानी लेना है, क्योंकि 70% पानी हमारे सरीर में होना चाहिए, और कोशिश करनी चाहिए ह कि हम गुनगुना पानी पिए इसे गुनगुना पानी से वायरस खतम हो जाता है तो हम दिन में कई बार गुनगुना पानी पिए उसका प्रयोक करें योगा करें इस प्रकार की अगर हम पर्याप्त मात्रा में आराम करें हमें आराम की भी बहुत आवशक्ता होती है कम से कम है 8 गंटे हमें अपने अपनी शरीर को रिफ्रेस करने के लिए हमें सोना चाहिए हम कई बार आजकल के जो हमारे बच्चे हैं वो पूरी नींद नहीं ले पाते हैं कंप्यूटर में मोबाइल में वो लगे रहते हैं सोचल नेटवर्किंग में लगे रहते हैं पढ़ाई का करनाइशन में उन्होंने बहुत सारी बात दें उसके कुछ बिंदु में आपके सामें रखे इनके द्वारा हम अपने इस ओमिक्रोन वाइरस से बस सकते हैं जै हिंद जै भारत